Welcome to Smart Chemistry YouTube channel. Subscribe now.
Once again on Smart Chemistry YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं simple harmonic oscillator के बारे में, इसकी फ्रीक्वेंसी के बारे में, इसकी एनर्जी के बारे में, इसकी डिजनरेसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि SHO होता क्या है। कोई भी हमारे पास डायटोमिक मॉलिक्यूल है, हम उसे SHO simple harmonic oscillator के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जब कोई मॉलिक्यूल है, जैसे ये यहाँ पे कोई मॉलिक्यूल है, इसकी पोजीशन स्टार्टिंग में ये है, तो जब ये मोशन करेगा लाइक ए पेंडुलम, यहाँ से इसकी पोजीशन यहाँ पे आ जाएगी। फिर वापस जब इसमें वाइब्रेशन होगा तो फिर से अपनी सेम पोजीशन में जो बेसिक पोजीशन है, और फिर इस साइड में यहाँ से इसमें एक डिस्प्लेसमेंट भी होगा। तो इसमें जो ऑसिलेटरी मोशन के दौरान जो restoring force है वो directly proportional to displacement, but इसमें जो restoring force है उसकी डायरेक्शन हमेशा सामने के अपोजिट साइड में होगी। So F equal to F directly proportional to minus x, यहाँ पे F equal to K minus x। F क्या है? Restoring force, K force constant, और यहाँ पे x displacement है फ्रॉम equilibrium. सो ये मेरे पास F equal to minus k x यहाँ पे वैल्यू निकल के आती है, जो कि F equals to क्या होगा, restoring force, जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होगा डिस्प्लेसमेंट के। अब सपोज करता हूं मैं कि कोई मॉलिक्यूल है, वो ऑसिलेटिंग मोशन कर रहा है जिसका मास m है। जब भी ऑसिलेटिंग मोशन करेगा ऑलवेज किसके डायरेक्शन में, जैसे x समझो कि x direction के अलोंग ये मोशन कर रहा है, तो इसमें F जो कि फोर्स है इसके इक्वल्स टू क्या होगा, mass into acceleration. So F equal to ma। यहाँ पे a acceleration, acceleration क्या होता है, d square upon d t square. अब मेरे पास F की दो वैल्यू आ गई है, दोनों वैल्यू बराबर है, इनको बराबर में पुट कर देता हूँ। जैसे ये वाली इक्वेशन So F equal to एक वैल्यू मेरे पास आई k minus x और दूसरी वैल्यू आई ma। सो यहाँ से ma equal to minus k x। यहाँ पे ए एसिलेशन है, एसिलेशन की वैल्यू मैंने बताई थी d square x upon d t square equal to k minus x। अब मैं जब x को इस तरफ में ट्रांसफर करता हूँ, so d square x upon d t square k upon m into x। ये माइनस की वैल्यू है, एक इस साइड में ले आऊंगा प्लस की वैल्यू हो जाएगी, d square upon d t square plus k upon x into x equals to 0। तो मेरे पास ये जो वैल्यू निकल के आती है, ये जो वैल्यू है वो SHO के अंदर जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो वैल्यू निकल के आती है। अब मुझे पता है कि k equals to क्या होता है, m omega square. यहाँ से जब ओमेगा की वैल्यू निकालता हूँ मैं तो क्या होगा, k upon m। अब मैं यहाँ से ये वाली जो वैल्यू है इसकी जगह ओमेगा स्क्वायर रख देता हूँ। यहाँ से omega square equal to k upon m। जब मैं k upon m की जगह ओमेगा स्क्वायर पुट करता हूँ तो d square upon d t square plus omega square into x equal to 0। ये जो है वो simple harmonic oscillator की डिफरेंशियल इक्वेशन निकल के आती है। अब यहाँ से जब मैं ओमेगा इक्वल टू करता हूँ तो रूट के अपॉन एम, यहाँ से ये वैल्यू निकल के आती है। अब बात करते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ SHO, जो simple harmonic oscillator है उसकी फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करते हैं। We know that omega equals to क्या होता है, 2 पाई अपॉन टी। जब मैं टी को इस साइड में लेके आता हूँ तो टी इक्वल्स टू क्या होगा, 2 पाई अपॉन ओमेगा। अब इस वाली इक्वेशन से हमें ओमेगा की वैल्यू पता है क्या होती है, रूट के अपॉन एम। जब मैं ओमेगा की वैल्यू रूट के अपॉन इसमें पुट करता हूँ तो मेरे पास t equals to 2 pi root m upon k, ये वाली वैल्यू निकल के आती है। अब हमें पता है कि जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 1 अपॉन टी, यहाँ से मैं जब टी की वैल्यू पुट करता हूँ इसमें तो nu equal to 1 upon 2 pi root k upon m। तो ये वाली जो वैल्यू है वो frequency of simple harmonic oscillator निकल के आती है, nu equals to 1 upon 2 pi root k upon m। करते हैं potential energy of SHO। SHO की जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या होगी, यहाँ से डिस्प्लेसमेंट एक्स हो रहा था, अब बात करता हूँ मैं ये equilibrium, यहाँ से डिस्प्लेसमेंट एक्स, F dot dx। यहाँ से हमारे पास F की वैल्यू क्या निकल के आई थी, माइनस के एक्स। यहाँ से F की वैल्यू माइनस के एक्स में पुट करता हूँ 0 से डिस्प्लेसमेंट तक, तो माइनस के एक्स इंटू डी एक्स। यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल और के को बाहर ले लेते हैं, एक्स इंटू डी एक्स। जब मैं इसका इंटीग्रेशन करवाता हूँ तो मेरे पास v x equal to k x square upon 2, ये वाली वैल्यू निकल के आती है। ये potential energy of simple harmonic oscillator जो SHO है उसकी पोटेंशियल एनर्जी है। सो इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि SHO होता क्या है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी, उसकी फ्रीक्वेंसी, उसकी डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होती है। इस वीडियो के अंदर हमने ये सब टोटल पढ़ लिया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं, और अगर आप स्मार्ट केमिस्ट्री YouTube channel पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।